साथियों, पिछले दो मेहनों से लाखों लोग अस्पतालों में, एरपोर्ट पर, दप्तरों में, सहर की गलियों में, दिन रात काम में जुटे हुए हैं। चाहे डॉक्टर हो, नर्सीस हो, हसिटल का स्टाफ हो, सफाई करने वाले हमारे भायी बेहन हो, एरलाइन्स के करमचारी हो, सरकारी कर्मचारी हो पुलीस कर्मी हो मीडिया कर्मी हो रेलिवे, बस, आटो रिक्षा की सुविदा से जुड़े लोग हो होम डिलिवरी करने वाले लोग हो ये लोग अपनी परवा न करते हुए दूसरों की सेवा में लगे हुए है आज की परिस्तितियां देखें तो ये सेवाएं सामान्य नहीं कही जा सकती आज खुद भी इनके संक्रमित होने का पूरा खत्रा मोल लेते हैं बावजुद इसके ये अपना करतव्य भी निभा रहे हैं हर किसी की सेवा करने का प्रयास कर रहे हैं ये अपने आप में राश्ट रक्षक की तरह कोरोना महामारी और हमारे बीच में एक शक्ति बनकर के खड़े हैं देश ऐसे सब छोटे बड़े व्यक्तियों का संगठनों का कृतग्या है मैं चाहता हूँ कि 22 मार्च रविवार के दिन हम ऐसे सभी लोगों को धन्यवाद अर्पित करें और धन्यवाद अर्पित करने का तरीका भी देश के एक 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 व्यक्ति को जोड सकता है रविवार को यहने जन्ता करिफ्यू के दिन शाम को ठिक पांच बजे हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर या बालकनी में या खीडकियों के सामने खड़े होकर पांच मिनिट तक रविवार को शाम को पांच बजे पांच मिनिट तक ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करें और आभार कैसे व्यक्त करेंगे ताली बजा करके थाली बजा करके गंटी बजा करके हम उनके प्रती अपनी कृतग्यता भेक्त करें उनका होसला बढ़ाएं उनको सेल्यूट करें पूरे देश के स्थानिय प्रसाशन से भी मेरा आग्रह है कि 22 मार को 5 बजे सायरन की आवाज से इसकी सुचना लोगों तक पहुंचाए सेवा पर्मो धर्म के हमारे समस्कारों को मानने वाले ऐसे देशवास्यों के लिए हमें पूरी स्रद्धा के साथ अपने भाव व्यक्त करने चाहिए